हेलो गाइस, वेलकम बैक to the channel everyone, hope you guys were doing absolutely good तो दोस्तों, आज़ काल के जितने भी बाइक्स आते हैं, जितने भी बाइक्स मिलते हैं, उनमें ये पलेट आप देखते होई हैगा ठीक है इसको disc plate भी बोलते हैं rotor plate भी बोलते हैं ठीक ये देखते होईएगा और इसमें ये जो आप छेद देख रहे हो hole देख रहे हो ये भी देखते होईएगा लगबग अब तो 100cc के bikes में भी आने लगी है पहले महंगी bikes में आती थी sports bike में आती थी लेकिन अब महंगी bikes में भी आने लगी है तो guys ये जो आप hole देख रहे हो इसका काम क्या है बस style के लिए है या मतलब इसका कुछ सच में use भी है इसलिए ये company क्यों देती है आखिर तो आज इस वीडियो में हम यही जानेंगे detail में कि आखिर ये छेद जो होते हैं disc rotors पे rotors plate पे ये छेद होते क्यों है और इसका काम क्या होता है इससे पहले मैं आपको थोड़ा history के बारे में बता दू पहले जो early 90s या late 90s में जो bikes आती थी थी ना उसमें bikes या car उसमें ऐसा plate होता था मतलब छेद नहीं होती थी तो उससे होता क्या था brake मारने पे ना ये जो plate है ना ये melt हो जाता था मतलब बार-बार brake लगाने पे high speed में brake लगाने पे overheat होने के वज़ए से ये जो metal है ये melt हो जाता था और जल्दी खराब हो जाता था और साथ ही साथ ये जो आप देख पा रहें brake pad जो है ये भी घिस जाता था बहुत जल्दी इसलिए कंपनी ने इस पे research किया इस पे काम किया बहुत सालों बाद उसके बाद जब modern bikes बनने लगी उसमें कंपनी ने छेद देने लगे तो अब क्यूं छेद देने लगे यही चीज आगे वीडियो में discuss करेंगे और राइट दोस्तो ये छेद है ये देने का तीन सबसे बड़ा कारन है heat and temperature water and weight तो सबसे पहले guys हम बात करेंगे heat and temperature के बारे में तो guys आप जब bike चलाड़े होते हो तो आप brake मारते हो तो ये गर्म होने लगता है अब मान लो कि इसमें बस छेद ना हो छेद ना हो तो ये जैसा कि मैंने इसके history के बारे में बताए कि पहले brakes में छेद नहीं हुआ करती थी तो overheat हो यहां तक कि melt हो जाता था ये चीज बट अब छेद होने के कारण ये चीज ना heat जो होता है वो distribute होयाता है मैं आपको एक data दिखा रहा हूँ पहले ये देखिए दोस्तो अभी जो आप screen पे data देख रहे हो तो ये disk plate का image है और वहां पे मैंने दो arrow लगा रहे हैं तो वहां पे आप red red spot देख रहे हो disk rotors पे तो यहां पे साफ दिखा रहा है कि लाल वाले area में जो temperature है वो maximum बढ़ कर 238 degree तक पहुँच जाता है आप देख पा रहे हो तो आपने data देखा जहां पे छेद नहीं है वहां पे red है जहां पे छेद वहां पे red नहीं है it means कि जो heat होती है break apply करने पे जो heat लगती है न इस plate पे वो heat distribute हो जाता है और temperature बोलीजे heat बोलीजे तो फैल जाता है ठीक है और छेद होने के कारण यह बहुँच जल्दी ठंडा हो जाती है ठीक गरम होती है बट छेद होने के कारण यह ठंडा हो जाती है क्योंकि heat न इसके अंदर से इधर से इधर जाती है I mean बहुत सारे इसमें आप holes देख पा रहे हो तो यह छेद यही काम करते है heat management का काम करती है कि bikes के plate पे जो heat पर रहा हो यह गरम हो रहा होता है न उसको यह distribute कर देता है पूरे में बांट देता है और मतलब पूरे के पूरे heat को यह हटा देता है और इसे ज़्यादा गरम नहीं होने देता है तो आपने समझा कि heat और temperature कैसे management होती है यह छेद के दुआरा तो पहला तो यह इसका कारण है तो आप दूसरे important point पे आते है water तो आपके यह का कि पानी से और यह छेद का क्या संबंद है तो जी हाँ बहुत बड़ा संबंद है देखिए अगर छेद ना होता है इसमें holes नहीं होते हैं तो बारिश के दिनों में हम bike चलाते हैं ब्रेक अपलाई नहीं होता है नहीं होता छेद का यह कारण है कि पानी जो इस पे बारिश के दिनों में पढ़ता है न तो इसको आर पार कर देता है आप समझ पा रहे होगे मैं क्या कहना चाड़ा हूँ अगर यह मानलो यह plane रहता पूरा छेद नहीं रहता तो हम ब्रेक अपलाई करते तो यह जो पैड है ब्रेक पैड यह ठीक से काम नहीं करता काम इसलिए नहीं करता क्योंकि इस पे friction बहुत कम होता आप समझ रहे हो पानी परने पे friction बिल्कुल भी होता नहीं छेद के बज़े से पानी परता है तो वो पानी नीचे के तरब गिर जाता है या आर पार हो जाता है छेद के द्वारा और यह जो पैड जब हम ब्रेक अपलाई करते हैं तो यह पैड अच्छे से friction बना पाती है ऐसे ऐसे चांप देती है ठीक अगर माल लो आप किसी जैसे कोई भी चीज माल लो यह स्मूथ सर्फेस है ठीक है इस पर हम ऐसे ऐसे करेंगे तो यह friction इस पर क्या होगा बहुत कम होगा ठीक है ऐसे पर खुर खुर आई मेन रफ एरिया इसको हम बना देंगे और इस पर ऐसे ऐसे करेंगे फ्रिक्शन जैदा होगा न क्योंकि जादा सर्फेस को टच करेगी एग्जाकली ऐसा ही मेकनिस इसमें है पानी इस पर गिरा रहता है ब्रेक अपलाई होती है फ्रिक्शन कम होता है छेट देने का यही कारण है कि friction जादा होगा जैसे बारिश के दिनों में समझ रहे हो या पानी गिरा हो इस पे तब friction जादा होगा ये break की biting अच्छी होगी ठीक समझ गए न और तीसरा जो important point है वो है weight आप कहोगे कि मतलब इतना छेट देने से weight reduce कैसे हो जाएगा तो जी हाँ ये एक बहुत बड़ा topic है और बहुत important topic है इतना इतना छेट देने से न प्लेट का जो weight होता है वो reduce होता है अम मालेजिए इस plate में छेद ना हो normal plate हो ठीक है तो weight इसका जादा रहेगा और इसमें बहुत सारे छेद है ठीक है बहुत सारे छेद है तो इसमें जो parts है वो हटा तो इससे weight reduce हुआ और आपको इतने सारे इतना छोटा हटने से क्या फर्क परेगा जी हाँ फर्क परता है बाइक की जो पुड़ी weight होती है न तो यहां से भी management होती है मतलब इतना यह जो कर देने पे न बाइक के weight में अंतर आता है ठीक है तो यही तीन मुक के कारण है heat and temperature ज इसका अगर छेद ना होता तो friction बहुत कम होता brake apply नहीं होता छेद होने के कारण friction बनती है और brake हम apply कर पाते हैं बारिश के दिनों में या पानी वानी वाले area में और तीसरा जो है weight यह छेद देने से weight कमता है और पूरी जो bike की जो graphic होती है इसका जो mechanism होता है पूरा जो weight होता है उस पे असर करती है यह तो यही तीनों main points है तो आशा करता हूं वीडियो पसंद आया होगा और कोई confusion अगर हो तो पूछ लीजिएगा मैं बता दूंगा comments में और मन करें तो subscribe कर लेना और मन करें तो Instagram पे भी आ जाना it's Muhammad Rashid यहाँ पे idea आ रही हो है आप वहाँ भी follow कर लि किजिए और राइट तो मिलते हैं किसी अगली वीडियो में तब तक लिए बवाय टेकर खुदा आफीज लिव यू लाइफ लिव ड्रीम बूम